हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आप में से काफ़ी सारे लोगों का जो है रिक्वेस्ट आया हुआ है और काफ़ी सारे लोग हमसे पूछे हुए हैं कि हमें जो है टावर लगवाना है। जैसे कि मान लीजिए किसी भी कंपनी का टावर हो गया, जैसे कि जियो, एयरटेल वगैरह वगैरह जो भी टेलीकॉम कंपनी है और आपके एरिया में जो है उसका टावर नहीं है और नेटवर्क को आपको प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे मान लीजिए टावर की आवश्यकता है। तो ऐसे में आप में से काफ़ी सारे लोग जानना चाहे हुए हैं कि हमें जो है टावर लगवाना है, तो उसके बारे में हमें जानकारी दीजिए कि आखिर हम टावर कैसे इंस्टॉल करवाएंगे। और आपको हम बता दें कि जो मोबाइल टावर होता है इसको इंस्टॉल करवाने का जो प्रोसेस होता है इस तरह से मानिए कि इसमें जो है बहुत सारे फ्रॉडिंग भी होते हैं, मतलब कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पैसे भी आपसे लेते हैं और आपके ज़मीन या फिर आपके जो छत होता है उस पर टावर का इंस्टॉलमेंट भी नहीं होता है और आपका पैसा कहीं ना कहीं एक तरह से फ्रॉडिंग कर लिया जाता है। तो ऐसे में काफ़ी सारे लोग जो है सही जानकारी ना होने के चलते जो इस फ्रॉडिंग में फंस जाते हैं और उनको कहीं ना कहीं इस फ्रॉडिंग का शिकार बनाया जाता है। इस वीडियो को देखिए, आपको हम क्लियर करके बताएंगे कि आखिर अगर आप भी अपने छत के ऊपर या फिर ज़मीन में टावर लगवाने की सोच रहे हैं तो आपको जो है किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए और किस तरह से आपका जो है टावर इंस्टॉल होता है, किस तरह से उसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको हम ये भी बताएंगे कि उसमें जो है डॉक्यूमेंट्स का प्रोसेस क्या होता है, कितने यहाँ पे पैसे वगैरह वगैरह मिलते हैं, ये सारा जानकारी जो इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। सबसे पहले देखिए, वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपको हम बता दें कि टावर लगवाने के लिए आपके पास जो है योग्यता क्या होना चाहिए और आपके पास जो है क्या-क्या होना चाहिए, उस चीज़ों को थोड़ा समझना ज़रूरी है। उसके बाद इसका जो भी प्रोसेस होता है, इसका नुकसान क्या होता है, फ़ायदा क्या होता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए ले चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर, आपको समझाते हैं कि आखिर एक टावर इंस्टॉल करवाने के लिए आपके पास जो है क्या-क्या होना ज़रूरी है। देखिए, उसके लिए अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप करना है EazytoNet com। नीचे आएंगे तो यहाँ पे मैंने एक पोस्ट लिखा हुआ है, अपने छत या खेत पर एयरटेल, जियो, आइडिया, BSNL का टावर कैसे लगवाएं। देखिए, आप वीडियो थोड़ा सा लेट से देखेंगे तो ये आर्टिकल आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, तो इसको यहाँ पे आपको सर्च करना होगा एयरटेल jio tower kaise lagwaye, या फिर हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है जहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है आर्टिकल यहाँ पे खुल जाएगा। यहाँ पे मैंने बेसिकली सारा जानकारी आपको दिया हुआ है, आप चाहें तो पढ़ के भी समझ सकते हैं, बट कोई नहीं, आपको यहाँ पे हम जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले योग्यता क्या होता है ये समझ लीजिए। देखिए, अगर आप टावर लगवाना चाहते हैं और ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो आपके पास जो है कम से कम 2000 वर्ग फीट का जो है ज़मीन होना चाहिए। मान के चलिए कि एक काठा आपके पास ज़मीन होना चाहिए, एक से सवा काठा ज़मीन होना चाहिए ग्रामीण क्षेत्र में, ठीक है। मतलब 2000 वर्ग फीट आपके पास ज़मीन होना चाहिए। अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो आपके पास कम से कम जो है 2500 वर्ग फुट यहाँ पे बताया गया है। तो शहरी का उतना मैं कंफर्म नहीं कर सकता क्योंकि मैं शहर से तो बिलोंग करता नहीं, बट आप अपने हिसाब से देखेंगे। किसी भी आवासीय या फिर व्यावसायिक भवन की chhat par mobile tower लगवाने के लिए, जैसे कि मान लीजिए आप छत के ऊपर टावर लगवाना चाहते हैं तो 500 वर्ग फीट चलेगा, उसको आप लगवा सकते हैं।
मोबाइल टावर किसी भी अस्पताल से 100 मीटर की दूरी पर लगाया जा सकता है। मतलब कि मान लीजिए आपके घर के आसपास में कोई ऐसा अस्पताल है जो कि 100 मीटर के नज़दीक में है, तो आप यहाँ पे नहीं लगा सकते हैं मोबाइल टावर, क्योंकि इससे जो है हानि भी होते हैं। हानि के बाद में बारे में हम बात करेंगे। तो 100 मीटर से ज़्यादा आपके घर से जो अस्पताल है वो होने चाहिए। सोसाइटी या क्षेत्र में अपने क्षेत्र में मोबाइल टावर लगवाने से पहले जो है एक एनओसी आपको लेना होगा, जो कि आपके आसपास में सोसाइटी में जो भी रहते हैं, मतलब जो भी आपके गांव में रहते हैं, उनसे जो है एनओसी लेना पड़ेगा कि हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो सिग्नेचर करेंगे तभी जो है टावर आपके आसपास में लगेगा। एक छत या एक छत पर केवल एक ही टावर लगाया जा सकता है। टावर लगवाने के लिए आपके पास डॉक्यूमेंट्स क्या होने चाहिए? देखिए, किसी भी ज़मीन पर मोबाइल टावर लगाना है उसके दस्तावेज होना चाहिए और जिस ज़मीन पर लगवाना है, और समाज या क्षेत्र के सभी सदस्यों द्वारा जो है सिग्नेचर आपको करवाना होगा एनओसी पर, जैसे कि मैंने आपको बताया। मकान मालिक का कोई भी पहचान पत्र जैसे कि Aadhaar card, PAN card, voter ID card होना चाहिए। जमींदार का बैंक अकाउंट होना चाहिए। जो भी इलेक्ट्रिसिटी बिल है, प्रॉपर्टी टैक्स बिल है, वो भी आपके पास होना चाहिए। जमींदार की जो है पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा। कंपनी के साथ आपका जो है एक एग्रीमेंट तैयार किया जाएगा जिसमें टावर की अवधि, किराया किराया की बढ़ाने की शर्तें आदि लिखी होगी। साथ ही साथ नगर पालिका के द्वारा अगर मान लीजिए शहरी क्षेत्र से आते हैं तो नगर पालिका के द्वारा जो है एक एनओसी आपको लेना पड़ेगा, और ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो पंचायत के द्वारा आप ले सकते हैं। भवन स्वामी और भूमि स्वामी से जो एक एनओसी भी आपसे ले सकता है कंपनी, ठीक है, उसको देना पड़ेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे मान लीजिए आप अपने बिल्डिंग के ऊपर लगवाना चाहते हैं तो एक स्ट्रक्चरल सेफ्टी सर्टिफिकेट होता है जो कि बनवाकर आपको देना होता है। तो ये डॉक्यूमेंटेशन जो है ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना होता है, सारे वो तैयार करवा देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि यहाँ पे इसका जो है लगवाने का प्रक्रिया क्या होता है। देखिए, लगवाने का जो प्रक्रिया होता है दो तरह से होता है, एक होता है ऑनलाइन और एक होता है ऑफलाइन। अब इसको थोड़ा सा हम अपने हिसाब से समझाएंगे जिससे आपको बेहतर समझ में आएगा। तो देखिए, आपको हम बता देते हैं यहाँ पे कि मैंने आपको बताया कि लगवाने का जो प्रक्रिया होता है दो टाइप से होता है। सबसे पहले हम ऑफलाइन के बारे में बात कर लेते हैं। ऑफलाइन क्या होता है कि आपकी मान लीजिए एरिया में अगर टावर की ज़रूरत है, मोबाइल टावर की ज़रूरत है, तो वहाँ पे जो भी कंपनी आपको टावर प्रोवाइड करने वाली होती है वो कंपनी के खुद कुछ अफसर आते हैं आपके एरिया में, वेरिफिकेशन करते हैं। एक टावर का जो नेटवर्क है वो जांच करने वाला मशीन होता है जिससे जो है जांच किया जाता है, देखा जाता है कि आपके एरिया में जो है टावर लगाने की ज़रूरत है कि नहीं है। और वहाँ पे मान लीजिए उनको मतलब वो मशीन बताता है कि हाँ यहाँ पे टावर लग सकता है, रेंज इसका सही है, तो वहाँ के जो भी लोग होते हैं उस लोग से जो है पूछा जाता है कि आपके पास कोई खाली ज़मीन है या फिर छत के ऊपर कोई जगह है, वहाँ पे हमें टावर लगवाना है। तो आपको लगवाना है तो वहाँ पे एग्री करके आप लगवा सकते हैं। जो भी एग्रीमेंट होगा आपको उसको फॉलो करना होगा। आपके छत के ऊपर या फिर आपके ज़मीन के में टावर लगा दिए जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। यहाँ पे ऑनलाइन प्रक्रिया होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपको लगता है कि हमारे क्षेत्र में टावर की ज़रूरत है, पहले से कोई टावर नहीं है, तो वहाँ पे जो है आप लगवाने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए केवल जो है जियो आपको फैसिलिटी देता है, कोई और कंपनी आई थिंक आपको फैसिलिटी नहीं देता है। हालांकि दूसरे कंपनी का आप लगवाना चाहते हैं तो उस कंपनी के जो टोल फ्री नंबर होता है वहाँ पे कॉल करके एग्जीक्यूटिव से बात करेंगे, जो भी रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनसे बात करेंगे, वो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। बट आप यहाँ पे जियो के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जियो का अप्लाई करने का प्रोसेस जो है आपको हम बता देते हैं कि कैसे आपको अप्लाई करना होता है। तो देखिए पोस्ट में आप आएंगे तो यहाँ पे जियो का रजिस्ट्रेशन करने का हमने जो है लिंक दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है जियो का पार्टनर वाला जो वेबसाइट है इस तरह से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे पूछेगा कि आपके पास प्लॉट और लैंड है तो आपको यहाँ पे इसको टिक करना है। अगर आपके पास बिल्डिंग है तो आपको जो है इसको टिक करना है। चलिए हमें प्लॉट पर लगाना है तो हम इसको टिक करते हैं, प्रोसीड का ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो है अपना जो लोकेशन है, पिन कोड है, आपको यहाँ पे डालना होता है। तो आप यहाँ से जो करेंट लोकेशन होता है वहीं से यहाँ से अलाउ कर लीजिएगा और यहाँ से आप करेंट जो लोकेशन है यहाँ से फैच कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं कि यूज my current location के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से आपका लोकेशन आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे करना क्या है, अपना जो है यहाँ पे एड्रेस टाइप करना है। इस तरह से आप टाइप करेंगे और टाइप करेंगे तो आपका जो है वो एड्रेस का पूरा यहाँ पे लोकेशन शो कर देगा। अब मान लीजिए अपना हिसाब से देख लीजिएगा कि आपका जो है लोकेशन कहाँ है, वहाँ पे आपको मतलब ले जाकर आपको पॉइंट करना होगा इस चीज़ों को। ठीक है, इस तरह से आप पॉइंट करेंगे। जैसे मान लीजिए आपको जो भी छत के ऊपर या फिर ज़मीन के ऊपर लगाना है, ठीक है, वहाँ पर ले जाकर जो है आपको यहाँ पे इसको इस तरह से करना है और उसके बाद यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपका मान लीजिए यहाँ पे पॉइंट हो गया, आपको सही से पॉइंट करना है, जहाँ भी आपको जिस एरिया में लगवाना है उसको सही से पॉइंट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालना है आपको और उसके बाद आपको जो है जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो इस नंबर पे जो है एक ओटीपी जाएगा। देखिए हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे ओटीपी सेंड हो गया है। ओटीपी आपको डालना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आपसे कुछ और जानकारी मांगेगा, जैसे कि आप प्रॉपर्टी ऑनर हैं तो सेल्फ है कि अदर है, अपना नाम यहाँ पे लिखेंगे, जो भी प्रॉपर्टी ऑनर है उनका नाम यहाँ पे लिखना है इस तरह से। ठीक है, उसके बाद क्रॉसोपेंड एड्रेस आपको देना होगा, अगर सेम है जो अपने पहले लोकेशन के माध्यम से टिक किया हुआ है तो यहाँ पे टिक कर देंगे तो वही एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा। कोई लैंडमार्क है तो आप यहाँ पे देंगे, अन्यथा यहाँ पे आप जो है नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एरिया आपको बताना होगा, तो एरिया यहाँ पे आपको बता देना है। यहाँ से आप कितना आपका एरिया है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो चलिए हम ग्रामीण क्षेत्र से है तो दो हज़ार डाल देते हैं, यहाँ पे स्क्वायर फीट कर देते हैं। और उसके बाद यहाँ पे कमर्शियल है कि रेसिडेंटल है कि एग्रीकल्चर है आपको बताना है। तो आप अपने हिसाब से जो भी है, जैसे कि मान लीजिए आपके उस लैंड में एग्रीकल्चर होता है तो बता सकते हैं, रेसिडेंटल है, कमर्शियल है, जो भी है बता सकते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है कि हम जो है आपके लैंड के पास कैसे पहुँच सकते हैं, गवर्नमेंट रोड है कि नहीं है, या फिर कोई अनदर प्राइवेट प्रॉपर्टी वहाँ पे है कि नहीं है। तो आपको बता देना है कि गवर्नमेंट रोड है। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन पर क्लिक करना है, सबमिट हो जाएगा सक्सेसफुली। यहाँ पे देख सकते हैं कि सबमिट हो गया है और आपको जो है एक एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे मिला हुआ है, जिसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे।
और इससे जो है एप्लीकेशन का स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है जियो का अप्लाई करना आपको बता दिया। अप्लाई करने के बाद क्या होता है कि जो भी जियो के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं आपके पास कॉल करते हैं वेरिफिकेशन के लिए। अगर वहाँ पे रिक्वायर्ड होता है तो टावर इंस्टॉलमेंट का जो है काम आगे बढ़ाया जाता है, जिसमें आपका डॉक्यूमेंटेशन होता है, एक एग्रीमेंट होता है। काफ़ी सारे लोग हमसे कहते हैं कि जियो टावर या फिर किसी भी कंपनी का टावर लगवाने के लिए हमें जो है अग्रिम पैसा दिया जाता है, यानी कि यहाँ पे 25 लाख 30 लाख रुपए कहा जाता है कि हम आपको एडवांस देंगे। तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ये सारे चीज़ें झूठ होता है। और इस तरह से कोई कह रहा है तो समझिए कि कहीं ना कहीं आपसे साथ तो फ्रॉडिंग करेगा, क्योंकि जो भी कंपनियाँ होती है आपको एडवांस किसी प्रकार का कोई भी पेमेंट नहीं करती है। इस बात को आप कहीं से भी वेरीफाई कर सकते हैं। अगर कोई कंपनी या फिर कोई व्यक्ति बोल रहा है कि हम आपको जो है एडवांस यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे 20 लाख 30 लाख 25 लाख 40 लाख, तो ऐसे में समझिए कहीं ना कहीं आप फ्रॉडिंग के शिकार होने वाले हैं। इसमें क्या होता है कि आपके मतलब घर के जहाँ भी मतलब पॉइंट हो जा हो जाता है कि हाँ यहाँ पे इंस्टॉल करना है, वहाँ पे जो है सामान वामान मतलब सब टावर वावर का गिरता है, उसके बाद वहाँ पे इंस्टॉल किया जाता है और आपको जो है रेंट दिया जाता है। रेंट में अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आपको जो है थोड़ा बहुत कम रेंट मिलता है, शहरी क्षेत्र से आते हैं तो वहाँ पे जो ज़्यादा आपको रेंट दिया जाता है। अब रेंट कितना होता है हम आपको क्लियर करके नहीं बताएंगे, क्योंकि कंपनी खुद डिसाइड करती है। और आपको जो है जनरेटर वगैरह वगैरह एक मतलब वहाँ पे रूम भी बनता है, जनरेटर रहता है और उससे जो है लाइट से रहता है, तो लाइट से आपका मोबाइल टावर चलता है, नहीं तो जनरेटर से ऑटोमेटिक जो डीजी होता है उसके माध्यम से यहाँ पर आपका जो है मतलब ये सारे टावर चलते हैं। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि मान लीजिए आपके पास कोई खाली लैंड है तो उसमें आप लगवाएंगे तो कुछ ना कुछ का रेंट मिलेगा। नुकसान की हम बात करें तो अगर आपके घर के आसपास में या फिर मतलब आप जहाँ रहते हैं जहाँ टावर इंस्टॉल करवाते हैं तो वहाँ पे कहीं ना कहीं आपको नुकसान ही पहुँचेगा, क्योंकि ये जो है एक तरह से रेडिएशन तैयार करता है और आपस में लोग लोगों को जो है कनेक्ट करके यहाँ पे बात करवाता है। तो इसमें कहीं ना कहीं कैंसर, हार्ट का प्रॉब्लम या फिर और भी बहुत सारे मतलब बीमारियाँ होती है जो इससे होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो मेडिकल लैब मतलब जो मेडिकल वाले हैं वो लोग यहाँ पे मतलब इसको रिसर्च भी कर रहे हैं और काफ़ी सारे लोग यहाँ पे कहे भी हुए हैं कि इससे जो है नुकसान भी होता है। एक बात यहाँ पे हम क्लियर करके बताएंगे, कोई आपसे आगे पैसे मांगने की मतलब यहाँ पे चेष्टा करता है तो आपको पैसे देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि आपसे साथ वो फ्रॉडिंग करे। तो जो लोग फिजिकल आकर विजिट करके देख लेते हैं आपका लैंड वगैरह वगैरह और इस तरह से लगता है कि हाँ वहाँ पे सामान वामान कुछ गिरा दिए, उसके बाद से एग्रीमेंट होता है, सारा चीज़ हो जाने के बाद कुछ पैसे देने होने की बात होती है तो बात की बात है, लेकिन पहले किसी को पैसे देने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो है पेपर के माध्यम से या फिर कहीं से भी देखकर कॉल करते हैं कि हमें लैंड पर जो है मोबाइल टावर लगवाना है, और ऐसे में वो डॉक्यूमेंटेशन के चार्ज की कहिए या फिर किसी ना किसी तरह के प्रोसेसिंग चार्ज के तहत जो है ऑनलाइन आपसे पैसे मंगवा लेते हैं, आप अकाउंट में डाल भी देते हैं और आपका कहीं ना कहीं पैसा यहाँ पे फंस जाता है। क्योंकि हमारे एक मतलब पड़ोस में ही भैया हैं और उनके द्वारा फ्रॉडिंग हुआ था, जैसे कि वो पेपर में देखकर जो है कॉल किए थे और वहाँ पे क्या हुआ कि मतलब उनसे डॉक्यूमेंट्स तैयार करवाने के नाम पे या फिर और भी कुछ कुछ मतलब रजिस्ट्रेशन फ़ी हो गया या फिर मतलब जो भी करके छोटा मोटा अमाउंट जो है करते करते चालीस हज़ार रुपये का जो है फ्रॉडिंग यहाँ पे कर लिया गया और उनके लैंड में मतलब टावर का इंस्टॉलमेंट भी नहीं हुआ। तो इस तरह से जो है बहुत सारे फ्रॉडिंग होते हैं। तो जो सही तरीका होता है उसको ही आपको फॉलो करना है। अगर आपके एरिया में टावर लगवाने की ज़रूरत होगी तभी कोई टावर लगाएगा, ऐसे तो फालतू का इतना कोई खर्चा करेगा नहीं। तो बस ये मैंने लीगल आपको प्रक्रिया बताया हुआ है। उम्मीद करते हैं कि आपको सारा जानकारी मिल गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और हाँ, आपको कुछ पूछना है तो आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर सोशल मीडिया है हमारा, जैसे Facebook है, इंस्टाग्राम है, Twitter है, वहाँ भी फॉलो करके हमें मैसेज मतलब जो डीएम होता है डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।